हेलो माय डियर स्टूडेंट, तो लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था cracking और cracking का वन टाइप था फिक्स बेड कैटेलाइटिक cracking. आज हम शुरू करेंगे moving bed catalytic cracking. ठीक है, स्टार्ट करते हैं। डायग्राम देख के घबरा गए, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, ध्यान से देखिए। cracking मतलब हम हायर हाइड्रोकार्बन मॉलिक्यूल को क्रैक कर रहे हैं लोअर हाइड्रोकार्बन मॉलिक्यूल के अंदर। बताया था मैंने आपको लास्ट लेक्चर में। moving bed catalytic cracking का नाम इसलिए मूविंग बेड है क्योंकि यहाँ पे कैटलिस्ट मूव करेगा। सबसे पहले ये हमारे पास में ऑयल है जिसका हमें, जिसकी हमें cracking करनी है। इस ऑयल के बाद ये जो आपको कंटेनर दिख रहा है इसका नाम है कैटलिस्ट रीजनरेटर। इसका टेम्परेचर है 600 डिग्री सेल्सियस और इसी के अंदर आपका कैटलिस्ट प्रेजेंट है। ओके, एक और चीज, यहाँ पे ये जो कैटलिस्ट प्रेजेंट है वो एकदम पाउडरेड फॉर्म के अंदर कैटलिस्ट प्रेजेंट है, एकदम पाउडर बना दिया कैटलिस्ट का। ये जो पाउडरेड कैटलिस्ट है ये देखिए यहाँ से नीचे आ रहा है, यहाँ से ऑयल आ रहा है, ऑयल के साथ कैटलिस्ट यहाँ मिक्स हो जाएगा, ऑयल प्लस कैटलिस्ट। ठीक है, इसके बाद मैंने आपको बताया था cracking करने के लिए मुझे क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। cracking करने के लिए मुझे ऑयल चाहिए, मिल गया। मुझे कैटलिस्ट चाहिए, मिल गया। मुझे टेम्परेचर चाहिए, ये देखिए इस डिब्बे में हम आए तो यहाँ टेम्परेचर भी दिख रहा है। इसके अलावा मुझे एक डिब्बा चाहिए, तो ये हमारे पास में क्या हो गया, रिएक्टर मैं इसको कह सकती हूँ, जहाँ पे रिएक्शन होगी इसे हम क्या कह देंगे, रिएक्टर। मैं इसको ढंग से लिख देती हूँ, इसे हमने क्या नाम दे दिया, रिएक्टर। यहाँ पे हमारी cracking प्रोसेस होगा। ओके, तो ये जो आपका ऑयल प्लस कैटलिस्ट है ये मूव करके आएगा रिएक्टर के अंदर। रिएक्टर का टेम्परेचर है 500 डिग्री। रिएक्टर में आपको ऑयल मिल गया, कैटलिस्ट मिल गया, टेम्परेचर मिल गया और रिएक्टर खुद मिल गया। कौन सा प्रोसेस हो जाएगा, cracking प्रोसेस। ठीक है, cracking होगी, cracking होगी तो हायर हाइड्रोकार्बन किसमें क्रैक हो जाएगा, लोअर, लोअर हाइड्रोकार्बन के अंदर, यानी क्रैक्ड वेपर बन जाएगी क्योंकि टेम्परेचर कितना है 500 डिग्री। ये क्रैक्ड वेपर जो है इसे एंटर कराएंगे अगेन कहाँ पे, फ्रैक्शनेटिंग कॉलम के अंदर। मैंने आपको बताया था कि हमने ऑयल को ये कह के नहीं भेजा कि सिर्फ तुझे पेट्रोल वाले फ्रैक्शन ही बनाने हैं, नहीं, ऑयल किसी में भी ब्रेक, ब्रेक हो सकता है, वो मेथेन भी बना सकता है, वो इथेन भी बना सकता है, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट हाइड्रोकार्बन बना सकता है। तो क्रैक्ड वेपर जो निकलेगी उसे फ्रैक्शनेटिंग कॉलम में ले जाना जरूरी है क्योंकि फ्रैक्शनेटिंग कॉलम ही सेपरेट आउट करेगा अलग-अलग फ्रैक्शंस को। ओके, तो यहाँ पे अलग-अलग फ्रैक्शन सेपरेट आउट हो जाएंगे। मान लीजिए कि हैवी ऑयल जो है, कुछ हैवी ऑयल, क्योंकि 100% एफिशिएंसी तो किसी भी चीज की नहीं होती, तो कुछ हैवी ऑयल क्रैक भी ना हुआ हो, वो हैवी ऑयल आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा जो भी अलग-अलग फ्रैक्शन है वो आपको मिल जाएंगे। लेकिन हमें किससे काम है, हमें काम है किससे, पेट्रोल से। तो ये पेट्रोल जो हमारा बना इसको हम कहाँ लेके जाते हैं, कूलर में। सेम जैसा हमने फिक्स बेड में पढ़ा था, कूलर में इसको कूल डाउन करते हैं। इसमें कुछ गैस मिली हुई रह जाती है, गैस को पेट्रोल से हटाने के लिए इसको कहाँ लेके जाते हैं, स्टेबलाइजर में लेके जाते हैं, और वहां पे गैस पेट्रोल से अलग हो जाती है और आपको गैसोलीन और पेट्रोल मिल जाता है। ये है moving bed catalytic cracking, और क्योंकि यहाँ पे कैटलिस्ट मूव करके आ रहा है इसलिए इसका नाम है moving bed catalytic cracking. आप लोग इतना प्रोसेस डायरेक्टली लिख देंगे। ये सब लिखने के बाद अब नेक्स्ट क्या, इसके बाद आप स्टार लगा के नीचे बताएंगे कि क्या होगा जब यहाँ पे cracking प्रोसेस हुआ होगा। तो उस cracking प्रोसेस के टाइम कैटलिस्ट जो हमारा था ना, उस कैटलिस्ट के ऊपर कार्बन का डिपोजिशन हो गया। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, कार्बन बहुत ज्यादा कार्बन बना होगा, तो ये कैटलिस्ट जो यहाँ आया था, इस कैटलिस्ट पे किसका डिपोजिशन हो गया, इस तरीके से कार्बन का डिपोजिशन, कार्बन जमा हो गया। कार्बन जमा होने की वजह से आपका कैटलिस्ट हैवी हो गया, हैवी हो गया तो ये कैटलिस्ट जो है, देखिए कैटलिस्ट क्या होता है, कैटलिस्ट ना तो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है, आपको पता होगा, ठीक है, ये सिर्फ रेट ऑफ रिएक्शन को क्या कर देता है, घटाने या बढ़ाने का, कैटलिस्ट तो खैर बढ़ाने का काम करता है। तो कैटलिस्ट जो होता है वो रिएक्शन के अंदर किसी भी तरह का केमिकल रिएक्शन शो नहीं करता, ये सिर्फ रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देता है। तो यहाँ भी यही हुआ, पूरा cracking सब कुछ हो गया, ऑयल आगे निकल गया, फ्रैक्शन निकल गए आगे, लेकिन यहाँ पे कैटलिस्ट तो बचा हुआ रह गया, लेकिन इसके ऊपर किसका डिपोजिशन हो गया, कार्बन का, इससे ये हैवी हो गया, हैवी हो गया, इसे नाम दे दिया स्पेंट कैटलिस्ट। ये बचा हुआ कैटलिस्ट था, इस कैटलिस्ट हैवी होने की वजह से ये नीचे आ गया, नीचे आया तो एयर ब्लोअर के थ्रू इसमें एयर का प्रेशर लगाया और इसको वापस कहाँ भेज दो, जहां इसका घर था, और इसका घर कहाँ था, कैटलिस्ट रीजनरेटर। ओके, इस कैटलिस्ट रीजनरेटर में इसको वापस भेज दिया गया। यहाँ पे टेम्परेचर 600 डिग्री है, 600 डिग्री टेम्परेचर पर इसके ऊपर जमा जो कार्बन था वो कार्बन किसमें कन्वर्ट हो गया, CO2 के अंदर, और ये यहाँ से चिमनी और ये साइक्लोन जो लगे हैं उसके थ्रू निकल जाएगा और आपका कैटलिस्ट वापस से रीजनरेट हो जाएगा फर्दर नेक्स्ट प्रोसेस के लिए, इसीलिए इसको कहा जाता है कैटलिस्ट रीजनरेटर। ठीक है, मैं एक बार दोबारा रिपीट कर देती हूँ। सबसे पहले आपको नॉर्मल cracking से पेट्रोल कैसे बना ये बताना है। ये आपका ऑयल, यहाँ से कैटलिस्ट आया पाउडरेड फॉर्म में, ऑयल प्लस कैटलिस्ट कहाँ पे चले जाएंगे, रिएक्टर के अंदर। रिएक्टर में टेम्परेचर है 500 डिग्री, कैटलिस्ट ऑयल सब मिल गए, cracking होगी, cracking होगी तो क्रैक्ड वेपर बनेगी, क्रैक्ड वेपर एंटर करेगी फ्रैक्शनेटिंग कॉलम में, वहां पे अलग अलग फ्रैक्शन सेपरेट आउट हो जाएंगे। हमें काम किससे है, पेट्रोल से, पेट्रोल को लेके जाएंगे कूलर में, कूलर में पेट्रोल ठंडा हो जाएगा और स्टेबलाइजर में ले जाके उसमें प्रेजेंट अगर गैस है तो उसको रिमूव कर देंगे, हटा देंगे। ठीक है, इसके बाद क्या हुआ, हमारा जो कैटलिस्ट था वो यहाँ पे इस चैम्बर में बचा हुआ है रिएक्टर में, उस पर कार्बन का डिपोजिशन हो गया तो वो हैवी हो गया है, हैवी हो गया है तो वो नीचे आ जाएगा, नीचे आके एयर प्रेशर के थ्रू उसको वापस उसके घर भेजना है। उसका घर क्या था, कैटेलिक रीजनरेटर, यहाँ पे ये आएगा 600 डिग्री टेम्परेचर पर इसके ऊपर डिपॉजिट जो कार्बन है वो CO2 में कन्वर्ट हो जाएगा, चिमनी के थ्रू बाहर कर देंगे CO2 को और ये कैटलिस्ट आपका रेडी है नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। तो इस तरीके से होता है moving bed catalytic cracking, आप इसे नोट कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।